Hello guys, how are you all. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रियलिस्टिक स्कूल ऑफ लॉ, जो कि jurisprudence का एक टॉपिक है। हमने अलग-अलग जो स्कूल्स हैं वो हमने डिस्कस कर दिया है। नेचुरल लॉ स्कूल हमने डिस्कस कर दिया है, हिस्टोरिकल, सोशोलॉजिकल, ये सोशोलॉजिकल स्कूल का ही एक पार्ट है, वो हम डिस्कस कर रहे हैं। बाकी जितनी भी वीडियोस हैं वो आप आई बटन में देख सकते हो या आप चैनल की प्लेलिस्ट पे जा करके देख सकते हो। तो चलिए आज की ये वीडियो है वो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले वो कंटेंट देख लेते हैं जो कि हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे realist school of jurisprudence क्या चीज़ है। उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर जूरिस्ट किन किन का जिक्र आता है, यानी कि कौन कौन से जूरिस्ट हैं जिन्होंने यहाँ पर अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। उसके बाद में हम एक जो realist school है, इसके अंदर दो ट्रेंड चलते हैं, यानी कि उनको हम टाइप भी कह सकते हैं, तो वो कौन कौन से हैं वो भी इसमें डिस्कस करेंगे। और उन स्कूल्स में जूरिस्ट हैं, उन स्कूल्स में जो जूरिस्ट हैं उन्होंने अपने अपने क्या क्या व्यू पॉइंट दिए हैं वो भी हम यहाँ पर इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो रियलिस्ट अप्रोच है ये jurisprudence के फील्ड में मॉडर्न मानी गई है, मानी गई है क्योंकि इसकी, इसमें जो जिक्र किया गया है कि लॉ किस तरह से फॉर्मुलेट होता है, किस तरह से बनता है, वो सारी की सारी चीज़ें आज के टाइम को कहीं ना कहीं रिलेट करती है, जो अब इस टाइम जो चलता है, जैसे कि कोर्ट, जजेस वगैरह हैं, उन सभी चीज़ों का यहाँ पर जिक्र किया गया है। उसके बाद में हम देखते हैं कि जो थीसिस हैं रियलिस्ट की, वो बेस्ड किसके ऊपर है, एक नोशन है, एक अवधारणा है जिस पे बेस्ड है। वो अवधारणा या नोशन क्या है कि law is what psychology of courts determine, यानी कि कोर्ट्स की जो साइकोलॉजी है वो क्या डिटरमाइंस करती है, उसी को यहाँ पर लॉ कहा गया है। या हम कह सकते हैं कि जो एग्रीगेट है उनका एक तरह से इकट्ठा कुछ रूल्स हैं जो कि क्या है, जुडिशियल एक्शन और ऑफिशियल एक्शंस हैं, उनकी एक तरह की आइटम है, उन आइटम्स का एग्रीगेट है। और यहाँ पे एक नोशन कौन सी है, वो है लॉ is what the जजेस डिसाइड, यानी कि जजेस क्या डिसाइड करते हैं वही लॉ है। इन्हीं सभी नोशंस के आधार पर ये थीसिस है रियलिस्ट की, वो है। तो इसको हम डीपली भी डिस्कस करेंगे इसमें वीडियो में आगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए ताकि आपसे किसी भी तरह का कोई टॉपिक है वो छूट ना जाए। और वो किन चीज़ों पे एम्फसाइज करते हैं, वो एक एलिमेंट है अनसर्टेनिटी ऑफ लॉ, उसके बारे में, और एक पार्ट प्ले करते हैं जो कि जजेस का पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड है, उसको भी यहाँ पे जिक्र किया गया है, डिस्कस किया गया है। लॉ को यहाँ पर किस तरह से डिफाइन किया है कि ये क्या है, not as a set of legal prepositions, बल्कि ये एक ऑफिशियल एक्शंस के तौर पे यहाँ पर डिस्कस किया गया है। यहाँ पर किसी तरह की लीगल प्रपोजिशंस नहीं है, बल्कि यहाँ पे क्या है, ऑफिशियल एक्शंस। तो इसको अब आगे की स्लाइड्स में डिस्कस करते हैं कि किस तरह से है ये सारी चीज़ें।
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो रियलिस्टिक अप्रोच है लॉ की, वो क्या है? वो एक पार्ट है सोशोलॉजिकल अप्रोच, यानी कि जो सोशोलॉजिकल स्कूल है उसी का ही एक हिस्सा है ये रियलिस्टिक अप्रोच। इसीलिए कुछ जो जूरिस्ट हैं, या कभी-कभी हम इसको क्या कह सकते हैं, left wing of the social और फंक्शनल स्कूल है, उसकी इसको हम लेफ्ट विंग कह सकते हैं। और जो realist school है वो सोशोलॉजिकल स्कूल से किस तरह से डिफर करता है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे दो बातें कही गई हैं। एक तो ये कहते हैं कि ना ही तो यहाँ पर जो सोशल इफेक्ट है लॉ के उनकी स्टडी होती है। सेकंड क्या है कि ना ये किसी ऐसी प्रायोरिटी से, ए प्रायोरिटी से स्टार्ट होते हैं। ए प्रायोरिटी किस तरह की, जैसे कि बैलेंस है ऑफ इंटरेस्ट का, जो कि ईयरिंग की थ्योरी, हमने इंटरेस्ट थ्योरी बात की है ना पिछली वीडियो में, सोशोलॉजिकल जो आई बटन में जाके आप देख सकते हैं यहाँ पर। और एक सोशल इंजीनियरिंग रोस्को पॉन्ड, वो भी हमने डिस्कस कर ली है, वो भी इस तरह की जो ए प्रायोरिटी हैं उनसे ये स्टार्ट नहीं होती, तो उस, उस वो चीज़ें होती हैं। बल्कि ये किस चीज़ पे फोकस करती हैं, ये फोकस करती हैं scientific observation of the law. Law की साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन, साइंस जानते हैं आप, एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड होती हैं, वर्किंग पे बेस्ड होती है साइंस, उसी आधार पर यहाँ पे लॉ को भी साइंटिफिकली ऑब्जर्व किया गया है। किस आधार पर? उसकी मेकिंग के और वर्किंग के, यानी कि लॉ किस तरह से वर्क करता है या जुडिशरी किस तरह से वर्क करती है और उनके एक्शंस किस तरह से हैं या किस तरह से ये चीज़ें बनती है, उनके आधार पर उन्हीं के अकॉर्डिंग इसको ज़्यादा फोकस किया गया है कि साइंटिफिकली इसको ऑब्जर्व किया जाए। उसके बाद में हम रियलिज्म का थोड़ा सा मीनिंग देख लेते हैं। हमने पिछली साइड में वैसे देख लिया है कि इसकी मीनिंग और वर्किंग के ऊपर ही ज़्यादा ऑब्जर्वेशन साइंटिफिकली किया गया है और ये मूवमेंट है, इसको रियलिस्ट नाम क्यों दिया गया है, क्योंकि इसमें स्टडी की गई है law as law it is in actual working and effect, उसकी एक्चुअल वर्किंग क्या है और उसके इफेक्ट क्या पड़ते हैं, उस आधार पर इसको यहाँ पर स्टडी किया गया है, तो इसीलिए इसको रियलिस्ट नाम दिया गया है। यहाँ पर दो जूरिस्ट हैं, उन्होंने दो अलग-अलग डेफिनेशन दी है, वो देख लेते हैं कि यहाँ पर जो प्रोफेसर पाउंड है उनके अकॉर्डिंग है जो रियलिज्म का क्या मीनिंग है, वो कहते हैं कि fidelity to they fidelity to the nature, nature के साथ में एक निष्ठा होगी। और सेकंड होती है accurate recording of things as they are, जैसी वो चीज़ें हैं वैसी की वैसी रिकॉर्डिंग, ये क्या है रियलिज्म। और ये कॉन्ट्रास्टेड हैं किन चीज़ों के साथ में, किन चीज़ों के विपरीत है, वो क्या है, एक थिंक जैसे कि, अ, they are imagine to be, ये ऐसी होनी चाहिए, विश टू बी, ये ऐसी, काश ऐसी होती, या इनमें कोई फील करता है कि दे ओट टू बी, या ऐसा होना चाहिए, होना चाहिए, ऐसी इमेजिन करना, ऐसी होनी चाहिए, ये वो, इन चीज़ों के विपरीत ये एक्यूरेट एक्चुअल में क्या चीज़ें हैं उन्हीं को यहाँ पर रियलिज्म माना गया है। उसके बाद में सेकेंड जूरिस्ट हैं लेबलियन, उनके अकॉर्डिंग रियलिज्म क्या है कि एक स्कूल नहीं है, इसको हम स्कूल नहीं कह सकते, बल्कि इसको क्या कहा जा सकता है, एक branch of the social logical school. ये हमने शुरू में देखा था कि ये क्या है, part of the social logical approach या स्कूल। उसी तरह से यहाँ पे इन जूरिस्ट ने कहा है कि एक ब्रांच है। ये कॉन्सेंट्रेट्स किस चीज़ के ऊपर करती है, इसकी एक्चुअल वर्किंग के ऊपर, इसके इफेक्ट, इसीलिए इसको realist school कहा गया है। अब इसके बाद में नेक्स्ट स्लाइड में हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कि रीज़न क्या है यहाँ पर realist school को इस्टेब्लिश करने के। तो इनमें यहाँ पर मेनली तीन रीज़न दिए गए हैं, वो देखते हैं कौन-कौन से हैं। फर्स्ट रीज़न है इसमें रिएक्शन है कौन से स्कूल के, किसके खिलाफ है यहाँ पर रिएक्शन, ये है सोशोलॉजिकल जो जूरिस्ट हैं जिन्होंने सोशल इफेक्ट ऑफ लॉ के बारे में बात की गई है, उनका यहाँ पर रिएक्शन कर रहे हैं इस स्कूल में। ये एक रीज़न है इसको इस्टेब्लिश करने का। सेकंड रीज़न है यहाँ पर इग्नोर करना, किस चीज़ को इग्नोर करना, ये थ्योरी ऑफ इंटरेस्ट है। और second theory of social engineering, उसको यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। सो इंटरेस्ट वाली थ्योरी इयरिंग के द्वारा दी गई है और उसको पॉन्ड के द्वारा दी गई है सोशल इंजीनियरिंग, जिसको हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया, आप जाकर के चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में देख सकते हो। और यहाँ पर एक मेन काम है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पर, वो है realist school का, वो है पॉइंट आउट करना importance of the courts and importance of the जजेस। एक human factor is the जजेस एंड द लॉयर्स, यानी कि जो कोर्ट क्या इम्पोर्ट डिसाइड करती है, जजेस क्या डिसाइड करते हैं, उन चीज़ों को यहाँ पर इम्पोर्टेंस देना, उसी को यहाँ पर पॉइंट आउट करने के लिए स्कूल को इंट्रोड्यूस किया गया है, इस्टेब्लिश किया गया है। आई होप कि आपको तक समझ में आ गया होगा। इसके बाद में हम देखते हैं कि टाइप ऑफ realist school, मैंने इसको टाइप नाम दिया, शायद ये दो एक तरह से दो ट्रेंड है जो कि चलते आ रहे हैं, जिनके आधार पर यहाँ पे हम देखते हैं कि कौन-कौन से हैं वो। ये दो ट्रेंड है, एक तो है american realist school और सेकंड है Scandinavian realist school. अब american realist school क्या है, ये एक प्रोडक्ट है। किस चीज़ का प्रोडक्ट है, ये एक यथार्थवाद यानी कि प्रैग्मेटिस्ट एंड बिहेवियरिस्ट अप्रोच है जो स्कूल की, उसका एक तरह से प्रोडक्ट है। इसके अंदर जो कोर्ट की वर्किंग है, कोर्ट के एक्शंस हैं, उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, उनको ज़्यादा इम्फेसाइज करते हैं। यहाँ पे जुडिशियल बिहेवियर्स हैं, वर्क किस तरह से करता है कोर्ट, उन चीज़ों पे यहाँ पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है इसके अंदर। जबकि अगर हम बात करें स्कैंडिनेवियन जो realist school है उसकी बात करें तो उसमें क्या है कि एक जो मेटाफिजिक्स फाउंडेशन है ऑफ लॉ, लॉ की जो एक आध्यात्मिक जो नींव है उसका एक तरह से फिलोसफिकल क्रिटिक क्रिटिक यानी कि फिलोसफिकल दार्शनिक तौर पे उसकी आलोचना करना, किसकी, एक मेटाफिजिक्स जो आध्यात्मिक जो इसकी फाउंडेशन है, नींव है लॉ की, उसको क्रिटिसाइज करना। और अब इनके जूरिस्ट कौन से हैं, american realist school के जूरिस्ट हैं हॉलेम, ग्रे, jerome frank. और वहीं अगर हम Scandinavian realist school की बात करें तो ये आगे ओलिवर क्रोना, लुडस्टेट, रोस।
हैगरस्ट्रॉम, ये जो हैं इनके जूरिस्ट हैं। अब आगे हम अलग-अलग जो जूरिस्ट हैं इनके व्यूज़ देखते हैं, क्या-क्या इन्होंने जो अपने व्यू दिए हैं। सबसे पहले हम होलेम का व्यूज़ देखते हैं। अब होलेम, प्रोफेसर होलेम कहें या जूरिस्ट कहें, तो इन्होंने अपनी राइटिंग में और एज ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इन्होंने क्या किया है कि ये एक फंडामेंटल रोल है, वो पार्ट है, वो प्ले करते हैं किस चीज़ में, जो लॉ का एटीट्यूड है उसको चेंज करने में। इन्होंने एक फैक्ट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है एम्फसाइज किया है। वो क्या है कि जो लाइफ ऑफ लॉ है वो क्या है, दो चीज़ों पे बेस है। एक तो experience as well as logic, यानी कि इन्होंने एक्सपीरियंस और लॉजिक के ऊपर ज़्यादा किया ध्यान दिया है। इन्होंने उनका क्या व्यू था कि लॉ क्या है as a prediction what court will decide, एक तो ये चीज़ होगी। और उन्होंने स्ट्रेस किस पे दिया है, एक एम्पेरिकल एंड प्रैग्मेटिक एस्पेक्ट क्या है लॉ का, यानी कि अनुभव और व्यवहारवाद जिसको हम हिंदी में कहेंगे, वो एस्पेक्ट क्या है उसके ऊपर इन्होंने जो कोर्ट डिसाइड करती है कुछ मैटर को जिस में ये चीज़ें ध्यान रखती हैं, उन चीज़ों पे यहाँ पे ज़्यादा एम्फेसाइज किया है। ने अपने एक पेपर में, एक पेपर इन्होंने है वो पब्लिश किया था, वो कब किया था इन्होंने किया था 1897 में। उनमें इन्होंने क्या कहा था कि अगर आपको देखना है कि लॉ क्या है तो आप एक बैड मैन की आंखों से देखें। वो किस तरह से कि वो बैडमैन क्या देखता है कि what will happen to him if he does certain thing. वो क्या देखता है कि अगर मैं कुछ चीज़ें करता हूँ तो मुझे क्या होगा, तो वो चीज़ें हैं यहाँ पे। अगर वो ये काम करता है, ये क्राइम करता है तो उसके साथ में यहाँ पर क्या पनिशमेंट है, क्या चीज़ें हैं, या वो ये एक्ट करता है तो उसके बदले में उसके साथ में क्या होने वाला है। बैडमैन क्या इसे आप देखो तो आपको पता चलेगा कि लॉ क्या है। और उन्होंने क्या कहा है कि लॉ है व्हाट कोर्ट या अदर ऑफिशियल्स हैं डू, वो क्या करते हैं वो, न कि वो क्या कहते हैं, ये लॉ नहीं है बल्कि ये है, यानी कि डू एक्शंस उनके हैं, न कि उनकी शब्द जो बोल रहे हैं वो नहीं। जब तक ये कोर्ट है वो जजमेंट पास नहीं करती किसी सर्टेन फैक्ट या किसी भी केस के अंदर, तो तब तक वहाँ पर कोई भी लॉ है वो उस सब्जेक्ट के ऊपर एग्जिस्टेंस में नहीं होता। यानी कि कोई ट्रायल चल रहा है उसके अंदर जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर कोई लॉ नहीं है इस स्कूल के अकॉर्डिंग, जब तक कि वहाँ पर एक जजमेंट पास नहीं कर दिया जाता कोर्ट के द्वारा। जैसे ही जजमेंट पास होगा वहाँ पर एक लॉ इंट्रोड्यूस हो गया। वहीं पर अगर हम ओपिनियन की बात करें, लॉयर्स की ओपिनियन की इसी के रिगार्डिंग, तो वहाँ पर ओनली एक गैस है कि किसके बारे में, what court will decide. Decide क्या करेगी कोर्ट, एक गैस ही लगा सकते हैं एज ए लॉयर। हम ये तो नहीं कह सकते भी ये कोर्ट ये डिसाइड करेगी, हम अपनी तरफ से आर्ग्यू करते हैं, चीज़ें देखते हैं, उसी आधार पर हम गैस कर सकते हैं कि ये चीज़ें होने वाली हैं।
तो इसी आधार पर उन्होंने लॉ को किस तरह से डिफाइन किया गया है, in the term of the official action not in of the rules which should guide actions. यहाँ पर इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि जो एक्शंस हैं, यानी कि ये जजमेंट, ये एक्शन हो गया एक तरह से यहाँ पर जो पूरा मैटर है उसको करने के बाद में, न कि वो वाले रूल्स जो कि यहाँ पर, यहाँ पर गाइड कर रहे हैं, ये जजमेंट जो देने में क्या कर रहे हैं, गाइड कर रहे हैं। यानी कि जब ये जजमेंट कोर्ट करती है तो उसके अंदर जो रूल्स उनको गाइड करते हैं इस सब्जेक्ट को डिसाइड करने के ऊपर, तो उस टाइम जो रूल्स होते हैं वो क्या है, यहाँ पर लॉ नहीं है। लॉ क्या है, ये जजमेंट, ये एक्शन क्या लिया है उन्होंने उस पार्टिकुलर एक्ट के ऊपर या उस पार्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर, तो वो लॉ है। और ये एक्शन है एक फोर्स को फॉलो करते हैं जो कि इन्फ्लुएंस करती है एक जज को डिसीजन लेने में कि उसे क्या डिसाइड करना है। तो वही क्या है, यहाँ पर एक फिट सब्जेक्ट है ऑफ the jurisprudence, यानी कि जो इन्फ्लुएंस फोर्स है, एक्शंस हैं, गाइड, वो यहाँ पे फिट सब्जेक्ट है jurisprudence का। तो ये था होल्म्स का व्यू, होल्म्स का व्यू american realist school के अंदर। अब उसके बाद में ग्रे का व्यू देखते हैं। यहाँ पर अगर ग्रे की अगर हम बात करें तो उन्होंने यहाँ पे लॉ और लॉ के जो सोर्सेज हैं उन दोनों के बीच में डिस्टिंक्शन किया है, एक तरह से भेद प्रकट किया है कि वो क्या कहते हैं कि लॉ क्या चीज़ है और सोर्स ऑफ लॉ क्या चीज़ है। चलिए देखते हैं कि लॉ क्या है। उनके अकॉर्डिंग लॉ है वो क्या है कि जो जजेस डिसाइड करते हैं वो क्या है, यहाँ पर लॉ है। और उन्होंने लॉ को किस तरह से डिफाइन किया है, वो कहते हैं कि लॉ ऑफ द स्टेट या किसी बॉडी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन या किसी मैन यानी कि लोगों से बनी हुई कोई बॉडी है, तो उसमें क्या है, कंपोज्ड हैं कुछ रूल्स जो कि किन के द्वारा ले डाउन किए जाते हैं, उन कोर्ट्स के द्वारा। यानी कि कोर्ट कौन क्या है वहाँ पे, जुडिशियल कोई ऑर्गन है या कोई वो बॉडी है वहाँ पर इसी तरह की कोई, तो जो ले डाउन करती है उनके लीगल राइट या ड्यूटीज़ को डिटरमाइन करने के लिए जो रूल्स ले डाउन किए जाते हैं वो यहाँ पर क्या है, लॉ है, यानी कि जो जज डिसाइड करते हैं। जबकि दूसरी साइड में सोर्सेज क्या हैं, एवरीथिंग एल्स, इन चीज़ के अलावा कुछ भी है, वो स्टेट्यूट्स है या कुछ अदर चीज़ें हैं, वो सारे के सारे हैं source of law, only source of law उनको यहाँ पे माना गया है। अनलेस, कब तक है वो source, source of law, unless they are interpreted by the court. जब उनको कोर्ट इंटरप्रेट कर दिया तो वो क्या बन जाएँगे, लॉ बन जाएँगे, ठीक है। जब तक कि वो इंटरप्रेटेड नहीं होते कोर्ट के द्वारा तब तक वो सोर्स ऑफ लॉ है। और उन्होंने इसके बारे में क्या कहा गया है कि जो स्टैट्यूट हैं उनमें जो कोर्ट्स है, वो जो कोर्ट्स हैं, न्यायालय हैं, वो क्या करते हैं, put the life into dead word, यानी कि वो डेड वर्ड्स हैं उनमें जान डालते हैं, लाइफ पुट करते हैं, एक जीवन प्रदान करते हैं उन शब्दों को। और वो क्या कहते हैं, और यहाँ पर ग्रे ने क्या कहा है कि जो अदर जितने भी सोर्सेज हैं जैसे कि एक्सपर्ट के ओपिनियन, कस्टम्स या पॉलिसी, पब्लिक पॉलिसीज वगैरह, ये सारे के सारे सोर्सेज ऑफ लॉ के अंदर आते हैं। तो ये ग्रे का व्यू था इनके ऊपर।
अब उसके बाद में फ्रैंक का व्यू आता है। फ्रैंक जो जूरिस्ट हैं उन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी जिसका टाइटल क्या है कि law and the modern mind, 1930 की बात है। उन्होंने जो अपनी इस बुक के अंदर किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश की है अपनी थ्योरी ऑफ लॉ और jurisprudence के आधार पर, तो उन्होंने अपनी इंटायर जो थीसिस है उसके एक लाइन, एक पॉइंट के ऊपर यहाँ पर सेंटर कर रखा है। वो क्या है कि लॉ इज अनसर्टेन और certainty of law is a legal myth, यानी कि लॉ अनिश्चित है और अगर उसकी निश्चितता आपको देखनी है तो वो एक तरह का वहम है, भ्रम है। ठीक, उन्होंने जो मिथ है एक achieving the certainty through the legal rules, legal rules के थ्रू एक सर्टेनिटी, एक निश्चितता को प्राप्त करने का जो मिथ है, एक भ्रम है, मिथ्या है, उसके ऊपर उन्होंने अटैक किया है। और वो क्या कहते हैं कि उन्होंने जो यहाँ पर है जो Realist थे जो उनको यहाँ पर दो ग्रुप में डाल दिया। एक ग्रुप बन गया उनका रूल स्केप्टिस्ट और एक आ गया फैक्ट स्केप्टिस्ट। अब ये क्या कहते हैं, पहले रूल वालों को देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। रूल स्केप्टिस्ट क्या कहते हैं कि जो लीगल अनसर्टेनिटी है वो एक रेजाइडिंग प्रिंसिपल है कि इसमें पेपर में रूल ऑफ लॉ के जो पेपर्स होते हैं उनमें, और वो क्या डिस्कवर करते हैं और वो कोशिश करते हैं क्या खोजने की, uniformity in the actual judicial behaviour के अंदर। ये चीज़ें यहाँ पर इस स्कूल में है, रूल स्केप्टिस्ट का जो ग्रुप है उसमें थी। अब जो फैक्ट स्केप्टिस्ट हैं वो देखते हैं क्या कहते हैं, वो कहते हैं, वो ये सोचते हैं कि जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी है कोर्ट के डिसीजंस की, वो कहाँ पर रिजाइड करती है primarily in the elusiveness of facts, यानी कि जो तथ्य हैं, फैक्ट्स हैं, इनका एक तरह से इल्यूजिवनेस, एक माया जाल है, उनके अंदर जो कोर्ट के डिसीजंस की अनप्रेडिक्टेबिलिटी रहती है, यानी कि पहले से हम अनुमान नहीं लगा सकते, अस्थिरता है, एक तरह से प्रेडिक्शन नहीं कर सकते, तो वो चीज़ें यहाँ पर रिजाइड करती हैं। अब नेक्स्ट आता है Scandinavian realist school. अब इस स्कूल में क्या कहा गया है वो देखते हैं, ये स्कूल क्या कहता है कि जो Scandinavian realist school है वो रिजेंबल है अदर जितने भी मॉडर्न स्कूल है उनकी पॉजिटिविस्ट आउटलुक के अंदर, और जो डिज़ायर करते हैं जितने भी मेटाफिजिक्स, मेटाफिजिक्स हैं उनको एलिमिनेट करने के रिगार्डिंग जो इच्छा रखते हैं, उन सभी जो मॉडर्न स्कूल है उनके रिजेंबल ही है ये। और यहाँ पर क्या है कि इस स्कूल के लिए लॉ को किस तरह से एक्सप्लेन किया गया है, लॉ को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है purely in the term of observable facts और the study of such fact. ऐसे जो फैक्ट हैं उनकी स्टडी और उन फैक्ट्स को प्योरली ऑब्जर्वेबल फैक्ट की तरफ यहाँ पे इनको एक्सप्लेन किया गया है, जिनको हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, science of law, but actual में इसको हम ट्रू साइंस भी कह सकते हैं। जैसे कि लाइक like कोई अदर जैसे फैक्ट्स हैं या इवेंट्स हैं, एक कैजुअलिटी, एक नॉर्मल कैजुअलिटी के रेलम में, एक क्षेत्र में जहाँ पर फैक्ट और इवेंट्स एक दूसरे से कंसर्न होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर इसको कंसर्न करके एक ट्रू साइंस माना है। अब उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने जितनी भी जो नोशंस हैं, जैसे कि binding force, validity of law, existence of legal right and duty, notion of property, ये जितने भी हैं नोशंस, इन सभी को डिसमिस किया गया है as a mere fantasy of mind with no actual existence. यानी कि इनका ये सिर्फ इमेजिनरी वर्ड है, जो मेटाफिजिक्स वर्ड है उसी के अंदर एग्जिस्ट करती है, कहीं बाहर नहीं। ये इनको एज ए माइंड फैंटेसी के तौर पर इनको डिसमिस किया है इस स्कूल के अंदर। तो ये Scandinavian school के रिगार्डिंग था, छोटा सा टॉपिक है। अब इसके बाद में बेसिक टेनेट देखते हैं realist school के। उस, उससे पहले आप अगर इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे रेड कलर का बटन होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें। प्लेलिस्ट वगैरह चेक कर लें, इसमें अलग-अलग वीडियोस आती रहती हैं टाइम टाइम पे। तो चलिए इसके बेसिक टेनेट देख लेते हैं realist school के। ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन है पॉजिटिविस्ट और सोशोलॉजिकल अप्रोच का। सेकंड, ये सेंटर है अराउंड दी जजेस and law, what law is what जजेस डिसाइड, यानी कि जो जजेस डिसाइड करते हैं वो, यानी कि जो जजेस डिसाइड करते हैं वही लॉ है। और इनकी जो अप्रोच है वो एम्पेरिकल है, अनुभववाद के ऊपर आधारित है। सेकंड, लॉ क्या है, व्हाट कोर्ट डू, यानी कि कोर्ट क्या करती है उस पर आधारित है, न कि जो कोर्ट क्या कहती है उस पर आधारित है। ठीक है, उसके बाद में doctrine of prudence is the main source of law, इसमें डिस्कस किया गया था। तो ये था आज का हमारा topic realist school of law jurisprudence का। I hope ये छोटा सा टॉपिक था, लेकिन इस वीडियो को थोड़ा लेंथ ही कर दिया है ताकि आपको इसके रिगार्डिंग किसी भी तरह का कोई डाउट ना रहे। I hope कि आपको इस वीडियो, आपने इस वीडियो को एंजॉय किया है। And thanks for watching, keep learning, keep growing.